आवाज़ के दुनिया का शहंशाह mohammed rafi. अगर मैं आपसे कहूं कि आपने इनका पहला गीत कब और कौन सा सुना था तो शायद ही किसी को याद आएगा। जी हाँ, फिल्म या फिल्म के कलाकार याद रहे या न रहे, पर उस फिल्म के गीत हमेशा याद रहते हैं। mohammed rafi को देखकर ऐसा लगता है कि भगवान ने इन्हें बड़े फुर्सत से बनाया होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अनामिका और स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसे कहते हैं biography and real life story. आज मैं mohammed rafi के बचपन की कहानी सुनाने वाली हूँ। उस वक्त वे महज छः साल के थे। इतनी कम आयु में उन्होंने संगीत जगत के पहले सुपरस्टार KL Saigal का सामना किया था, और वो भी स्टेज पर। ये किस्सा है उस वक्त का जब mohammed rafi अपने भाई के साथ किराना स्टोर पर बैठा करते थे। आपको बता दूं कि उनके बड़े भाई हमीद भाई रफ़ी को गाने का बड़ा शौक हुआ करता था। मोहल्ले में होने वाले संगीत समारोह में वो छोटे रफ़ी को लेकर जाते थे। छोटे रफ़ी भी गानों को गुनगुनाया करते थे। एक दिन किराना स्टोर पर छोटे रफ़ी बैठकर कोई एक गण गुनगुना रहे थे। वहां से एक व्यक्ति आए और उन्होंने रफ़ी की तरफ देखा। छोटे रफ़ी को सुनकर उन्होंने हमीद भाई से कहा, मियाँ ये बच्चा बहुत बड़ा गायक बनेगा, इसको नज़रअंदाज बिल्कुल मत करना। हमीद भाई को भी अपने छोटे भाई पर पूरा भरोसा था। ऐसे ही एक दिन कोई एक फ़कीर रफ़ी के घर आए। वहां उन्होंने छोटे रफ़ी की आवाज़ सुनी और वे उस आवाज़ से मोहित हो गए। असल में रफ़ी उनका ही एक गीत गा रहे थे। उस फ़कीर ने रफ़ी को आशीर्वाद देते हुए कहा कि तुम एक दिन बहुत बड़े गायक बनोगे। ये दो घटनाएं हमीद भाई के सामने हुई। उन्होंने सोचा कि गायन का शौक उन्हें है, पर आवाज़ उनके छोटे भाई को मिली। हमीद भाई ने ठान ली कि वे छोटे भाई के तरक्की में योगदान देंगे, उनके लिए हर एक कसौटी को पार करेंगे। हमीद भाई ने बड़े बड़े हस्तियों से जान पहचान निकाली और छोटे रफ़ी की तालीम की तैयारी की। उस दौर के नामी संगीतकार बड़े गुलाम अली खान के छोटे भाई अली खान के यहाँ mohammed rafi को भेजा गया। सही मायने में अली खान ने ही mohammed rafi की आवाज़ में सुधार लाया। हमीद भाई यही नहीं रुके। आने वाले समय में उन्होंने उस्ताद छोटे गुलाम अली खान और पंडित जीवनलाल भट्ट के छाये में छोटे रफ़ी को रखा।
तीन चार साल गुजर जाने के बाद छोटे रफ़ी दिल्ली रेडियो के लिए गाने लगे। वहाँ उनकी पहचान फिरोज़ निज़ामी से हुई, जो उनके सबसे बड़े गुरु साबित हुए। इन्होंने मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ में चार चांद लगा दिए और सभी प्रकार के राग से उन्हें परिचित करवाया। आने वाले समय में जब मोहम्मद रफ़ी स्टार गायक बने तो भी उन्होंने बरकत अली और फिरोज़ निज़ामी के सिद्धांतों को छोड़ा नहीं। अब मोहम्मद रफ़ी तेरह साल के हो चुके थे और उस ज़माने में सिर्फ एक नाम ऐसा था जिसे सुपरस्टार गायक कहा जाता था। वे थे कुंदन लाल सहगल। वे ऐसे गायक थे जिनकी नकल हर कोई करता था। खुद मोहम्मद रफ़ी भी उनके आवाज़ के दीवाने थे। कुंदन लाल सहगल को देखकर हमीद भाई को भी इच्छा होने लगी कि उनके छोटे भाई फिल्मों के लिए गाना गाए। वो तारीख थी 14 दिसंबर 1937 की। लाहौर में आयोजित हुए एक समारोह में खुद के एल सहगल आने वाले थे। उस कार्यक्रम के आयोजक हमीद भाई के पहचान वाले थे। हमीद भाई ने आयोजक से कहा कि उनका भाई भी अच्छा गाता है, अगर उसे के एल सहगल के सामने गाने का मौका मिलेगा तो अच्छा होगा। उस आयोजक ने हमीद भाई से कहा कि ऑडियंस यहाँ आई है क्योंकि उन्हें के एल सहगल का गाना सुनना है। उस आयोजक का नाम प्यारेलाल सूद था। हमीद भाई का दिल ना टूटे इसीलिए उन्होंने अपने भाई को लेकर आने की बात की। ये सुनकर हमीद भाई खुश हुए और तेरह साल के मोहम्मद रफ़ी को उस कार्यक्रम में लेकर आए। भीड़ बहुत बड़े पैमाने पर जमा हुई। सबको इंतजार था के एल सहगल साहब का। जैसे ही वे आए, लोगों ने चिल्लाना शुरू किया। उनकी एक झलक देखने के लिए लोग दीवाने हो चुके थे। देखते ही देखते अफरा तफरी मच गई और स्पीकर खराब हो गए। उस भीड़ में हमीद भाई और मोहम्मद रफ़ी भी थे। स्पीकर बंद हो गए और लोगों के बीच शोर शराबा मच गया। भीड़ काबू के बाहर हो चुकी थी और ये देखकर आयोजक को कुछ समझ नहीं आ रहा था। के एल सहगल भी बिना स्पीकर के गा नहीं सकते थे क्योंकि उनकी आवाज़ इतनी ऊंची नहीं थी। स्पीकर ठीक होने के लिए 40-50 मिनट लगने वाले थे। प्यारेलाल सूद ने भीड़ में खड़े हमीद भाई और उनके छोटे भाई को देखा। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वे क्या करने जा रहे थे। उन्होंने हमीद भाई को बुलाया और पूछा कि क्या तुम्हारा भाई ऊंची आवाज़ में गाएगा? हमीद भाई ने कहा, मेरा भाई ज़रूर गाएगा। अफरा तफरी के बीच तेरह साल के मोहम्मद रफ़ी स्टेज पर आए और गाना गाने लगे। धीरे धीरे सबकी नज़र छोटे रफ़ी की तरफ हुई और सारे लोग सोचने लगे कि के एल सहगल की जगह ये कौन गा रहा है। खुद के एल सहगल साहब ने प्यारेलाल सूद से मोहम्मद रफ़ी के बारे में पूछा। मोहम्मद रफ़ी की बुलंद आवाज़ से भीड़ तो काबू में हो गई, पर के एल सहगल ने मोहम्मद रफ़ी में का स्टार गायक देख लिया।
भीड़ शांत हुई और स्पीकर भी ठीक हो गया। इसके बाद प्यारेलाल सूद ने मोहम्मद रफ़ी को जाने के लिए कहा। के एल सहगल ने प्यारेलाल सूद से कहा कि इस लड़के को रोको मत, इसे गाने दो, ये गाएगा और हमेशा गाएगा, इसे अब कोई नहीं रोकेगा। तो इस तरह तेरह साल के मोहम्मद रफ़ी ने चार गाने गाए। तो इस तरह से मोहम्मद रफ़ी और के एल सहगल की पहली मुलाकात हुई। सहगल साहब ने रफ़ी से कहा कि कभी ना कभी हम ज़रूर मिलेंगे, तुम आगे चलकर बहुत बड़े गायक बनोगे। मोहम्मद रफ़ी को गायक बनाने के पीछे बड़े बड़े लोगों का सहयोग था, पर जो कारनामा उनके बड़े भाई ने करके दिखाया उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। हमीद भाई यही नहीं रुके, उन्होंने महान संगीतकार नौशाद के यहाँ भी रफ़ी को भेजा था। इस काम के लिए नौशाद जैसे बड़े संगीतकार से बात करना बड़ा कठिन काम था, इसलिए हमीद भाई ने नौशाद साहब के पिताजी से मिलकर अपने भाई के लिए अर्जी की। मोहम्मद रफ़ी की कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। उनके जीवन से जुड़े सैकड़ों वीडियो और कहानियाँ हम आपको बताएंगे, क्योंकि मोहम्मद रफ़ी के गीतों से तो हम परिचित हैं, पर उनके निजी जीवन के बारे में शायद ही कोई जानता हो। मोहम्मद रफ़ी जैसे दूसरे संगीतकारों की कहानियाँ सुनते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।